नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का NISHCHAY ACADEMY पर। मध्य प्रदेश की भौगोलिक स्थिति और प्राकृतिक प्रभाव जो हमारा टॉपिक चल रहा था उससे संबंधित यह हमारा भाग दो है। इससे पहले अगर आपने भाग एक नहीं देखा हो तो उसको भी जरूर देखिएगा, साथ ही इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिएगा और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। साथ ही अगर इसकी पीडीएफ आप लेना चाहते हैं तो उसके लिए हम आपको जो है हमारा ऐप जो है डाउनलोड करना होगा। वो डाउनलोड करने के बाद जो है आप इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। और जो पहला क्वेश्चन है वह आपको आपके स्क्रीन पर देख रहा दिख रहा होगा, चलिए इसको डिस्कस कर लेते हैं। तो आज के इस वीडियो का हमारा पहला क्वेश्चन है कि सतपुड़ा पर्वत श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है। चार ऑप्शन है धूपगढ़, सिद्ध बाबा, गुरु शिखर या दोदा वेटका। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वह बनता है सतपुड़ा पर्वत श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी जो है आपकी धूपगढ़ चोटी है। और इसकी कुल ऊंचाई की बात करें कि कितने मीटर ऊंची है तो यह जो है आपकी 1350 मीटर ऊंची है। कितनी ऊंची है? 1350 मीटर। देख लीजिए इससे जुड़ी जानकारी। सतपुड़ा की ऊंच की सबसे ऊंची चोटी धूपगढ़ जो है आपकी महादेव पर्वत श्रेणी पर स्थित है और यह जो है प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी है। तो महादेव श्रेणी पर जो स्थित है सतपुड़ा की जो धूपगढ़ चोटी है आपके प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि सोसर, सकोली व चिल्पी श्रेणियाँ किस चट्टानी क्रम से संबंधित है? तो यह जो है आपकी धारवाड़ चट्टानी क्रम से संबंध रखती है। तो ऑप्शन बी जो है हमारा सही आंसर बन जाएगा। अगला, यह कहाँ कहाँ पर पाई जाती है? तो बालाघाट और छिंदवाड़ा जिलों में जो है यह आपके विस्तृत है। अगला क्वेश्चन है भांडेर, कैमूर व पारसनाथ किस पर्वत श्रृंखला के उप विभाग है? चार ऑप्शन है विंध्याचल, सतपुड़ा, अरावली या अजंता। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वह बनता है ऑप्शन ए, यानी कि यह जो है आपके विंध्याचल की जो है पर्वत श्रृंखला के उप विभाग है। देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ और जानकारी है। विंध्याचल श्रेणी उत्तर व दक्षिण भारत के मध्य विभाजक का कार्य करती है और इसकी जो अधिकतम ऊंचाई है आपके आठ सौ इक्यासी मीटर है। तो इसका आपका जो सही जवाब बनेगा वह बनेगा ऑप्शन ए। वहीं अगला क्वेश्चन हमारा है कि राजपिपला, महादेव, मेकाल व राजमहल किस पर्वत श्रृंखला के उप विभाग है? तो यह जो है आपके सतपुड़ा के उप विभाग है, यानी कि ऑप्शन बी इसके अंतर्गत हमारा सही जवाब बनता है। देखिए यहाँ से क्वेश्चन आया हुआ है कि जो राजपिपला की पहाड़ी है किस पर्वत श्रृंखला का उप विभाग है, तो सतपुड़ा जो पर्वत श्रृंखला है उसका उसका जो है उप विभाग है। और जो सतपुड़ा श्रेणी है इसका जो पश्चिमी भाग है वह आपका राजपिपला श्रेणी के अंतर्गत आता है। इससे संबंधित जो क्वेश्चन है पीएससी 2019 में आपका पूछ पूछ चुका है। तो देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ और जानकारी है। सतपुड़ा श्रेणी नर्मदा नर्मदा सोन तथा दक्कन के पठार के बीच जल विभाजक है। राजपिपला, महादेव, मेकाल व राज राजमहल सतपुड़ा श्रेणी के ही आपके उप विभाग है। देखिए यहाँ पर एक और ट्रिक जो है आपको यहाँ पर बता देते हैं कि देखिए यहाँ पर आपको कंफ्यूजन होता होगा कि सतपुड़ा श्रेणी नर्मदा नदी के ऊपर है या आपकी विंध्याचल श्रेणी ऊपर ऊपर है। तो देखिए इसको आप इस तरह के से याद कर सकते हैं। आपने जो है वर्सेस तो सुना होगा, इंडिया वर्सेस इंग्लैंड। तो ये जो वर्सेस वर्ड है इसको आप याद कर लीजिए, खाली वी और एस लिख लीजिए तो यह आपको आसानी से याद हो जाएगा। तो we four जो है आपका विंध्याचल हो जाएगा और एस फोर सतपुड़ा हो जाएगा, यानी कि नर्मदा नदी के उत्तर में आपकी कौन सी जो है पर्वत श्रृंखला आती है तो विंध्याचल आती है, और नर्मदा नदी के दक्षिण में कौन सी आती है तो आपकी जो है सतपुड़ा आती है। तो इन दोनों में जो है बहुत बार जो है बच्चे कंफ्यूजन होते हैं, तो इस ट्रिक के माध्यम से जो है आप याद रख सकते हैं, वर्सेस के माध्यम से याद रख सकते हैं। देखते हैं यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन के मध्य प्रदेश का उप विभाग पूर्वी पठार के अंतर्गत किस पठार को शामिल किया जाता है। चार ऑप्शन है, बुंदेलखंड का पठार, मालवा का पठार, बघेलखंड का पठार या रीवा पन्ना का पठार। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वह बनता है बघेलखंड का जो पठार है, इसको जो है मध्य प्रदेश का जो उप विभाग पूर्वी पठार के अंतर्गत जो है इसको शामिल किया जाता है, या बघेलखंड का जो पठार है इसको पूर्वी पठार के नाम से भी आपका जाना जाता है। तो ऑप्शन सी जो है हमारा यहाँ पर सही जवाब बनता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि अरावली एवं विंध्य श्रृंखलाओं के मध्य कौन सा पठार आपका स्थित है। चार ऑप्शन है, मालवा का पठार, छोटा नागपुर का पठार, दक्कन का पठार या प्रायद्वीप का पठार। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है ऑप्शन है मालवा का जो पठार है अरावली एवं विंध्य श्रृंखलाओं के मध्य जो है आपका स्थित है। यहाँ पर देख लीजिए, अरावली एवं विंध्य पहाड़ी श्रृंखलाओं के मुख्यतः क्रमशः राजस्थान तथा मध्य प्रदेश में फैली हुई है और इन दोनों पर्वत श्रृंखलाओं के मध्य जो है मध्य प्रदेश का जो मालवा का पठार है आपका स्थित है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि मध्य प्रदेश का पूर्वी देशांतर विस्तार आपका कौन सा है। तो यहाँ पर आपका जो ऑप्शन ए है वह सही जवाब बनता है। चौहत्तर डिग्री नाइन मिनट जो है यहाँ पर टाइप नहीं हुआ है, चौहत्तर डिग्री नाइन मिनट से लगाकर बयासी डिग्री अड़तालीस मिनट तक जो है आपका मध्य प्रदेश का पूर्वी दिशा देशांतर है। और इसको पार करने में यानी कि बालाघाट से अलीराजपुर तक जाने में जो सूर्य का प्रकाश है इसमें कितना टाइम होता है, तो इसमें जो है चौंतीस मिनट का जो है अंतराल आता है। यानी कि अलीराजपुर की तुलना में बालाघाट में आपका जो सूर्योदय है चौंतीस मिनट पहले हो जाता है। तो इसका जो आपका सही जवाब बनेगा वह बनता है ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं कि पृथ्वी की प्रारंभिक चट्टान मध्य प्रदेश में कौन सी है। चार क्वेश्चन, चार ऑप्शन है, धारवाड़ चट्टान समूह, आद्य महाकल्प, गोंडवाना या दक्कन ट्रैप। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है ऑप्शन बी, आद्य माल महाकल्प जो है वह पृथ्वी की प्रारंभिक चट्टान है जो है आपके मध्य प्रदेश में है। देख लीजिए इससे जुड़ी कुछ और जानकारी। आद्य महाकल्प मध्य प्रदेश के पूर्वी भाग तथा बुंदेलखंड में गुलाबी ग्रेनाइट के रूप में जो है ये आपकी चट्टानें मिलती है। तो इन्हें जो है गुलाबी ग्रेनाइट के नाम से भी जो है जाना जाता है। बुंदेलखंड और पूर्वी भाग यानी कि आपका जो बघेलखंड वाला हिस्सा है वहाँ पर इसको देखने को आपको मिल सकती है।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि कैमूर श्रेणियाँ किन दो प्रमुख नदियों के बीच जल विभाजक का, जल द्विभाजक का जो है आपका कार्य करती है। चार ऑप्शन है यमुना तथा सोन, सोन तथा हिरन, सोन व नर्मदा, वे वेयरमा तथा सोनार नदी। तो इसका जो ऑप्शन ए है यमुना तथा सोन नदी के बीच जल विभाजक का कार्य करती है, यह हमारा सही जवाब बनता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं कि सर्वाधिक खनिज कौन से चट्टान समूह में, समूह से मिलते हैं। चार ऑप्शन है आद्य महाकल्प, धारवाड़, पुराना समूह या गोंडवाना। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वह बनता है कि सर्वाधिक जो जो आपकी चट्टान है कहाँ से मिलती है, तो ये जो है आपके धारवाड़ समूह से जो है सर्वाधिक जो खनिज है आपके कौन सी चट्टानों से मिलते हैं, तो धारवाड़ समूह से जो है आपके सर्वाधिक खनिज यहाँ पर मिलते हैं। धारवाड़ समूह मध्य प्रदेश में बालाघाट और छिंदवाड़ा जिलों में जो है आपकी पाई जाती है और यहीं से जो है सर्वाधिक आपके जो है खनिज प्राप्त जो है होते हैं। तो यहाँ से भी जो है क्वेश्चन बन सकता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि लमेरा हिल्स आपकी कहाँ पर स्थित है। चार ऑप्शन है पंचमढ़ी, जबलपुर, रायसेन या विदिशा। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वह बनता है ऑप्शन बी, जबलपुर में जो है आपकी लमेरा हिल्स स्थित है। और साथ ही आपकी जानकारी के लिए यहाँ पर बता दें कि हाल ही में जो यूनेस्को की संभावित सूची जो जारी हुई है उसमें मध्य प्रदेश के दो जो स्थान है उनको जो है आपका चयन चयन किया गया। मध्य प्रदेश के दो स्थानों का यूनेस्को की संभावित सूची में आपका चयन हुआ है। उसमें आपका पहला है लमेरा हिल्स और दूसरा जो है आपका सतपुड़ा टाइगर रिजर्व। इन दोनों का जो है इसमें आपका चयन हुआ है। तो यह जो करंट का क्वेश्चन है यह भी आप याद रख सकते हैं। लमेरा हिल्स आपके कहाँ पर स्थित है, तो यह जो है जबलपुर में स्थित है। रायसेन में भीमबेटका, विदिशा में उदयगिरी, इंदौर में काकड़ी बर्री, धार में मांडू हिल्स जो है आपकी पाई जाती है, जबकि जो लमेरा हिल्स है आपके जबलपुर में स्थित है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि मध्य प्रदेश के कितने जिले राजस्थान की सीमा सीमा को छूते हैं। चार ऑप्शन है छः, आठ, दस या तेरह। तो इसका जो सही जवाब बनता है वो वह बनता है मध्य प्रदेश के दस जिले जो है आपके राजस्थान की सीमा को छूते हैं। कौन कौन से जिले जो है आपके यहाँ पर राजस्थान की सीमा को छूते हैं उनके नाम आपको यहाँ पर बता देते हैं। उनके नाम इस प्रकार है झाबुआ, रतलाम, मंदसौर, नीमच, आगर मालवा, राजगढ़, गुना, शिवपुरी, श्योपुर तथा मुरैना। यह दस ऐसे जिले हैं जो कि राजस्थान की सीमा को छूते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि मध्य प्रदेश के कितने जिले उत्तर प्रदेश की सीमा को स्पर्श करते हैं। आठ जिले, बारह जिले, तेरह जिले या चौदह जिले। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है तेरह जिले उत्तर प्रदेश की सीमा को जो है आपके स्पर्श करते हैं। और मध्य प्रदेश के सर्वा मध्य प्रदेश के जो सर्वाधिक जिले हैं किस राज्य को छूते हैं, तो वह जो है आपके उत्तर प्रदेश को ही छूते हैं। उनके नाम यहाँ पर देख लीजिए, उनके नाम इस प्रकार है भिंड, मुरैना, दतिया, शिवपुरी, अशोकनगर, सागर, टीकमगढ़, निवाड़ी, छतरपुर, पन्ना, सतना, रीवा तथा सिंगरौली। यह जो आपके तेरह जिले हैं ये उत्तर प्रदेश की सीमा को लगते हैं।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से उन राज्यों के जोड़ों को चुनिए जिनमें मध्य प्रदेश के सर्वाधिक और न्यूनतम जिले स्पर्श करते हैं। तो देखिए सर्वाधिक तो अभी आप भी आपको बताया कि सर्वाधिक जो है वह किससे छूते हैं, तो आपके उत्तर प्रदेश से छूते हैं। वहीं सबसे कम जो जिले हैं किस राज्य को छूते हैं, तो वह है आपका गुजरात। गुजरात से सिर्फ दो जिले जो है मध्य प्रदेश के लगते हैं। पहला कौन सा है, तो पहला जो है आपका झाबुआ जिला हो जाएगा और दूसरा जो जिला आपका कौन सा हो जाएगा, तो वह हो जाएगा आपका अलीराजपुर जिला। तो यह जो दो जिले हैं आपके गुजरात से छूते हैं, यानी कि हमारा यहाँ पर जो है ऑप्शन भी राइट आंसर हो जाएगा। तो यह यहाँ पर देख लीजिए आप, यह जो है इसका विवरण पढ़ सकते हैं कि मध्य प्रदेश के सर्वाधिक तेरह जिले उत्तर प्रदेश की सीमा रेखा को स्पर्श करते हैं, जबकि न्यूनतम दो जिले झाबुआ और अलीराजपुर गुजरात की सीमा रेखा को स्पर्श करते हैं। तो हमारा ऑप्शन भी जो है यहाँ पर राइट आंसर बनता है। देखते हैं यहाँ पर अगला क्वेश्चन के मध्य प्रदेश के उन जिलों की संख्या बताइए जो कि किसी भी राज्य की सीमा रेखा को नहीं छूते हैं। यानी कि हमें मध्य प्रदेश के ऐसे जिलों की संख्या बतानी है जो कि किसी भी राज्य की सीमा को स्पर्श नहीं करते हैं। तो उन जिलों की संख्या आपकी यहाँ पर बनती है अट्ठारह जिले। अट्ठारह ऐसे जिले हैं मध्य प्रदेश के जो कि किसी भी राज्य की सीमा को स्पर्श नहीं करते हैं और उनके नाम इस प्रकार है: इंदौर, भोपाल, ग्वालियर, जबलपुर, उज्जैन, विदिशा, धार, देवास, सीहोर, शाजापुर, रायसेन, होशंगाबाद, हरदा, नरसिंहपुर, दमोह, कटनी, उमरिया तथा मंडला। तो यह आपके 18 ऐसे जिले हैं जो कि मध्य मध्य प्रदेश के 18 ऐसे जिले हैं जो कि किसी भी राज्य की सीमा को आपके स्पर्श नहीं करते हैं। देखिए अगर आप यहाँ पर पढ़ रहे हैं तो आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप जो एमपी का मैप है अपने सामने जरूर रखें, ताकि जो है उनकी जो स्थिति है या उनकी जो मैप में स्थिति है आपके माइंड में जो है सेट हो जाए, ताकि जब भी आप एग्जाम देने जाए तो आपके लिए जो है ज़्यादा ईजी हो जाए। इसलिए यह जो जिले का अगर आप पढ़ रहे हैं तो अपने साथ अपने सामने मध्य प्रदेश का मैप जरूर खोल के रखें। चलिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन देखने से पहले आपकी जानकारी के लिए कुछ और यहाँ पर बता देता हूँ कि देखिए आपने यहाँ पर तो पढ़ लिया कि मध्य प्रदेश के 18 ऐसे जिले हैं जो कि किसी भी राज्य की सीमा को नहीं छूते हैं, लेकिन मध्य प्रदेश के उन जिलों की संख्या बताइए जो कि दो राज्यों की सीमा को स्पर्श करते हैं। यानी कि मध्य प्रदेश के ऐसे ऐसे जिले के नाम बताइए या ऐसे जिलों की संख्या बताइए जो कि दो राज्यों की सीमा को स्पर्श करते हैं। तो उनकी जो संख्या है आपकी कितनी है, तो छः है। छः मध्य प्रदेश के ऐसे जिले हैं जो दो राज्यों की जो सीमा है उनको स्पर्श करते हैं। कौन कौन से हैं, चलिए यहाँ पर आपको बता देते हैं। तो पहले पहले यहाँ पर बात करें आपकी तो झाबुआ, झाबुआ जो जिला है आपका, सॉरी, तो पहला यहाँ पर आपका बनता है झाबुआ जिला। और अगर आपसे पूछा जाए कि जो झाबुआ जिला है किन किन राज्यों की जो है सीमा आपके यहाँ पर स्पर्श करता है, तो पहला यहाँ पर आ जाएगा आपका गुजरात और दूसरा आ जाएगा राजस्थान। तो जो झाबुआ जिला है आपके गुजरात और राजस्थान की जो सीमा है इनको स्पर्श करता है। वहीं बात यहाँ पर करें अलीराजपुर की, के जो अलीराजपुर दूसरा ऐसा जिला है जो कि दो राज्यों की सीमा को आपका स्पर्श करता है और किन किन को करता है, तो पहला जो है आपका महाराष्ट्र हो गया, दूसरा हो गया गुजरात। इन दोनों राज्यों की जो सीमा है वह अलीराजपुर से लगती है। तीसरा जिला यहाँ पर आपका आता है वह है आपका बालाघाट। बालाघाट जो जिला है वह भी दो राज्यों की सीमा को आपका स्पर्श करता है और किन किन को स्पर्श करता है तो पहला हो गया आपका महाराष्ट्र और दूसरा हो गया छत्तीसगढ़। तो यह तीन जिले आपके यहाँ पर कंप्लीट होते हैं। तीन और जिलों के नाम जो है यहाँ पर आपको बता देते हैं। चौथा जिला जो है आपका यहाँ पर बनता है शिवपुरी। शिवपुरी जो जिला है किन किन राज्यों की जो सीमा है आपको स्पर्श करता है तो यह जो है आपके राजस्थान और यहाँ पर आ जाएगा आपका उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश और राजस्थान की सीमा को शिवपुरी के साथ साथ जो आपका मुरैना जिला है वह भी स्पर्श करता है। तो पांच जिले यहाँ पर आपके कंप्लीट हो गए और जो छठवां जिला आपका बचता है वह ब, वह बचता है सिंगरौली जिला। सिंगरौली जिला जो है आपके आपके छत्तीसगढ़ और जो उत्तर प्रदेश है इसकी सीमा को जो है छूता है। तो इस प्रकार जो है आपके छः मध्य प्रदेश के छह ऐसे जिले हैं जो कि आपके दो राज्यों की सीमा को स्पर्श करते हैं। उनके नाम है झाबुआ, दूसरा है अलीराजपुर, तीसरा है बालाघाट, चौथा है सिंगरौली, पांचवा है शिवपुरी और छठवां है आपका मुरैना। तो यह जो है आपके छह ऐसे जिले थे जिनके नाम आपको यहाँ पर बता दिए गए हैं और किन किन राज्यों से ये आपकी सीमा छूते हैं यह भी आपको यहाँ पर बता दिए गए हैं, क्योंकि इनसे संबंधित जो है क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए हैं। चलिए यहाँ पर देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है सीधी एवं झाबुआ में सूर्योदय के समय पर विचार कीजिए एवं सही विकल्प चुनिए। तो देखिए जो आपका झाबुआ है वहाँ पर जो झाबुआ है वहाँ पर जो सूर्योदय है आधा घंटा बाद में होगा, यानी कि सीधी में जो है सूर्योदय आपका आधा घंटे पहले होगा। ऑप्शन सी जो है आपका यहाँ पर राइट आंसर बनता है। चलिए देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ और जानकारी। भारत का मानक समय जो है आपका साढ़े बयासी डिग्री इलाहाबाद से निश्चित किया गया है। मध्य प्रदेश का सीधी जिला पूर्व में स्थित है, जबकि झाबुआ मध्य प्रदेश का सबसे पश्चिमी जिला है। अतः सीधी में जो है आपका आधा घंटे पहले जो है सूर्योदय होगा। तो यह थी इससे जुड़ी जानकारी। देखते हैं यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन, भूवैज्ञानिक दृष्टि से मध्य प्रदेश भाग है। तो मध्य प्रदेश जो है आपका गोंडवाना लैंड का भाग है। ऑप्शन बी जो है आपका यहाँ पर राइट आंसर बनता है। देखिए साथ ही अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो कमेंट करके भी जो है आप आंसर हमें बताते जाइएगा। साथ ही सबसे लास्ट में आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा कि यह जो जितने क्वेश्चन हमारे द्वारा यहाँ पर कंप्लीट कराए जा रहे हैं इनमें से कितने क्वेश्चन के जो आंसर है आपसे बन रहे हैं या आपके जो है इनमें से कितने आंसर जो है सही रहे हैं। तो इसका जो आपका ऑप्शन बी जो है सही जवाब बनता है कि भारत के केंद्र में स्थित मध्य प्रदेश देश का हृदय स्थल है। भूवैज्ञानिक दृष्टि से यह भारत का प्राचीनतम भाग है। हिमालय से भी पुराना यह भूखंड किसी समय उस संरचना का हिस्सा था जिसे गोंडवाना महाद्वीप आपका कहा गया है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि चंबल घाटी के निर्माण के लिए निम्नलिखित में से कौन सा अपरदन उत्तरदायी है। चार ऑप्शन है, स्प्लैश, सीट, रील या गली। तो ऑप्शन डी जो है आपका सही जवाब बनता है, गली इरोजन या गली अपरदन जो है चंबल घाटी के निर्माण के लिए जो है आपका उत्तरदायी है, या महाखड्ड जो कि वहाँ बन जाते हैं उनके निर्माण के लिए गली इरोजन जो है आपका उत्तरदायी है। राज्य राज्य के उत्तर पश्चिमी क्षेत्र भिंड, मुरैना, शिवपुरी, ग्वालियर में तीस लाख एकड़ में जलोढ़ मिट्टी विस्तृत है। इस क्षेत्र में चंबल नदी ने गहरी गहरी नालियां का निर्माण कर इसे उत्खात भूमि के रूप में आपका परिवर्तित कर दिया गया है।
अगला क्वेश्चन है, क्षेत्रफल के आधार पर भारत में मध्य प्रदेश राज्य कौन से स्थान पर है? तो क्षेत्रफल के आधार पर मध्य प्रदेश जो है आपका दूसरे स्थान पर है और पहले स्थान पर कौन सा राज्य आता है? तो जो राजस्थान राज्य आपका क्षेत्रफल की दृष्टि से पहले स्थान पर है। विभाजन से पहले की बात करें तो विभाजन से पूर्व यानी कि 2000 वर्ष 2000 से पूर्व अगर क्षेत्रफल के आधार पर पहला स्थान पूछा जाता है तो वह हमारा मध्य प्रदेश आता था। चलिए देखते हैं यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि निम्नलिखित में से मध्य प्रदेश के किस जिले की सीमा उत्तर प्रदेश को स्पर्श नहीं करती है? चार ऑप्शन है, भिंड, सतना, शिवपुरी या श्योपुर। तो देखिए इसका आपका जो सही जवाब बनता है वह बनता है भिंड जिले की जो सीमा है, सॉरी श्योपुर जिले की जो सीमा है आपके उत्तर प्रदेश को स्पर्श नहीं करती। ऑप्शन डी जो है इसका राइट आंसर बनेगा। देख लीजिए, मध्य प्रदेश के श्योपुर जिले की सीमा उत्तर प्रदेश को स्पर्श नहीं करती बल्कि राजस्थान राज्य की सीमा को छूती है, जबकि जबकि प्रदेश के भिंड, सतना तथा शिवपुरी जिले की सीमा उत्तर प्रदेश को आपकी छूती है। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में सबसे बड़ा भूभाग किस क्षेत्र में आता है? चार ऑप्शन है, सतपुड़ा क्षेत्र, नर्मदा घाटी क्षेत्र, मालवा का पठार या बघेलखंड का पठार। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है ऑप्शन सी, मालवा का पठार। मध्य प्रदेश को सात भौगोलिक क्षेत्रों में विभाजित किया गया है, जिनमें से सर्वाधिक बड़ा भूभाग मालवा पठार के अंतर्गत आता है। मालवा के पठार का क्षेत्रफल अट्ठासी हजार दो सौ बाईस वर्ग किलोमीटर है, जो कि प्रदेश के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का आपका अट्ठाईस प्रतिशत है, जबकि नर्मदा घाटी का छियासी छियासी सौ वर्ग किलोमीटर, सतपुड़ा मैकाल श्रेणी का 900 वर्ग किलोमीटर तथा बघेलखंड का क्षेत्रफल पच्चीस हजार वर्ग किलोमीटर आपका है। देखते हैं यहाँ पर अगला क्वेश्चन के निम्नलिखित में से मध्य प्रदेश के किस भाग में सबसे अधिक ऊंची चोटियां है? चार ऑप्शन है, बघेलखंड, सतपुड़ा, नर्मदा घाटी या मालवा। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है ऑप्शन बी, सतपुड़ा में जो है मध्य प्रदेश का जो सतपुड़ा भाग है उसमें सबसे अधिक ऊंची चोटी आपकी पाई जाती है। मध्य प्रदेश के सतपुड़ा में सबसे अधिक ऊंची चोटियां हैं। यहीं पर प्रदेश का एकमात्र हिल स्टेशन पचमढ़ी भी है और इसकी जो सबसे ऊंची चोटी धूपगढ़ 1350 मीटर है, जो कि प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी है। सतपुड़ा पर्वत की जो लंबाई है 1120 किलोमीटर है, जो कि पश्चिम में राजपिपला पहाड़ी से लगाकर पूर्व में मैकाल पर्वत तक जो है आपका विस्तृत है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, मध्य प्रदेश राज्य कितने राज्यों से घिरा हुआ है? तो यह जो है आपका पांच राज्यों से घिरा हुआ है। कौन कौन से है? तो पहला है आपका महाराष्ट्र, दूसरा यहाँ पर आ जाएगा गुजरात, तीसरा आ जाएगा आपका राजस्थान, चौथा आ जाएगा छत्तीसगढ़ और पांचवा राज्य आ जाएगा आपका यहाँ पर महाराष्ट्र। देखते हैं यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, नर्मदा घाटी किन पर्वत श्रृंखलाओं के बीच में स्थित है? तो देखिए यहाँ पर आपके आपको एक ट्रिक भी बताई थी, वर्सेस यानी कि विंध्याचल और सतपुड़ा, इन दोनों के बीच में जो है आपकी नर्मदा घाटी जो है स्थित है। तो इसका ऑप्शन सी जो है आपका सही जवाब बन जाएगा।
नर्मदा घाटी सतपुड़ा और विंध्याचल पर्वत श्रृंखलाओं के बीच में जो है यह आपके स्थित है। नर्मदा नदी का जो उद्गम स्थल है अमरकंटक को माना अमरकंटक है, यानी कि यहीं से आपका नर्मदा नदी का उद्गम होता है। यह नदी मध्य प्रदेश के पंद्रह जिलों से होकर गुजरती है। मध्य प्रदेश सरकार द्वारा सन 1985 में नर्मदा घाटी विकास प्राधिकरण जो है इसका भी गठन किया गया था। देखिए इसका उद्गम कहाँ से होता है, अमरकंटक से होता है। इसकी कुल लंबाई अगर आपसे पूछी जाए तो वह है तेरह सौ बारह किलोमीटर और सिर्फ मध्य प्रदेश में इसकी लंबाई अगर आपसे पूछी जाए तो वह है एक हज़ार सतहत्तर किलोमीटर। वहीं जो देश का दूसरा सबसे ऊंचा बांध है सरदार सरोवर बांध, वह भी आपका नर्मदा नदी पर बना हुआ है। साथ ही इसके द्वारा जो है आपका एस्चुरी बनाया जाता है, डेल्टा का निर्माण नहीं किया जाता है। एस्चुरी का मतलब यहाँ पर होता है कि इसके साथ जो अवसाद होता है उसी को लेकर जो है ये डायरेक्ट समुद्र में मिल जाती है। समुद्र के किनारे वह अवसाद जो है इधर उधर नहीं फैलाते, अगर इधर उधर फैलता तो वह डेल्टा बन जाता, लेकिन यह जो है भ्रंश कगार में बहती है, इसलिए जो है अवसाद अपने साथ लेकर समुद्र में मिल जाती है, इसलिए इसके द्वारा जो है एस्चुरी का निर्माण किया जाता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर हमारा देखते हैं कि नर्मदा घाटी उदाहरण है, तो यह जो है आपका भ्रंश घाटी, भ्रंश कगार का जो है आपका उदाहरण है। ऑप्शन ए जो है हमारे यहाँ पर सही जवाब, सॉरी ऑप्शन बी जो है यानी कि भ्रंश घाटी जो है इसका हमारा सही जवाब बनता है। नर्मदा घाटी जो है आपका भ्रंश घाटी का उदाहरण है। भ्रंश घाटी का उदाहरण मध्य प्रदेश के पूर्व तथा पश्चिमी भाग में नर्मदा तथा सोन नदी की घाटियों के बीच का भूभाग नर्मदा सोन नदी की घाटी के रूप में जाना जाता है। नर्मदा सोन की घाटी मध्य प्रदेश के मध्य अधिकतम निचला भाग है, जिसके ऊंचाई 300 मीटर के लगभग है। यह एक भ्रंश घाटी है। नर्मदा की घाटी में मुख्यतः दक्कन ट्रैप की चट्टानें आपकी पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का गठन किसके अनुशंसा पर हुआ था? चार ऑप्शन है, पंडित नेहरू, सरदार पटेल, राज्य पुनर्गठन आयोग या राज्य विघटन आयोग। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है राज्य पुनर्गठन आयोग के अनुशंसा पर मध्य प्रदेश का जो है आपका गठन हुआ था। भारत के हृदय हृदय प्रदेश मध्य प्रदेश का गठन राज्य पुनर्गठन आयोग की अनुशंसा पर हुआ था। स्वतंत्रता के बाद देश के विकास की दृष्टि और राज्यों के पुनर्गठन की मांग उठने लगी थी, जिसके चलते फजल अली की अध्यक्षता में 29 दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन को राज्य पुनर्गठन आयोग का आपका जो है गठन होता है, जिसके दो सदस्य थे पंडित हृदयनाथ कुंजरू और डॉक्टर के एम पन्नीकर। यानी कि राज्य पुनर्गठन आयोग में आपके तीन अध्यक्ष सहित तीन सदस्य थे। पहले उसके अध्यक्ष फजल अली थे, दो और इसके सदस्य थे, पहले थे हृदयनाथ कुंजरू और दूसरे थे के एम पन्नीकर। इन्हीं की आयोग की सिफारिश के अनुसार एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को पुराने मध्य प्रदेश के सत्रह हिंदी भाषी जिले, मध्य भारत के मंदसौर जिले के सुनील टप्पा को छोड़कर संपूर्ण मध्य भारत, पूर्व विंध्य प्रदेश, महाकौशल के हिंदी भाषी जिले और राजस्थान के कोटा जिले को सिरोंज विदिशा उपखंड मिलाकर नया मध्य प्रदेश बना, जिसकी राजधानी आपकी भोपाल बनाई गई थी। तो देखिए स्वतंत्रता के पूर्व जो आपका यह जो मध्य प्रदेश था तीन भागों में विभाजित था, पार्ट ए, पार्ट बी और पार्ट सी में। तो इन तीनों को मिलाकर जो है इनमें कुछ परिवर्तन करके जो है इन तीनों को मिलाकर मध्य प्रदेश का जो है आपका पुनर्गठन किया गया था। तो ऑप्शन सी यानी कि राज्य पुनर्गठन आयोग की अनुशंसा पर ही जो है मध्य प्रदेश का गठन हुआ था।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि कर्क रेखा मध्य प्रदेश के किस पठार को दो भागों में विभाजित करती है? तो मालवा का जो पठार है कर्क रेखा के द्वारा दो भागों में जो है आपका विभाजित होता है। और यह कर्क रेखा की बात करें कि यह मध्य प्रदेश के कितने जिलों से होकर गुजरती है, तो मध्य प्रदेश के चौदह जिलों से होकर जो है यह आपकी गुजरती है। उज्जैन, रतलाम, आगर मालवा, राजगढ़, भोपाल, विदिशा, रायसेन, सागर, दमोह, जबलपुर, कटनी, उमरिया, शहडोल और अनूपपुर जिले से होकर जो है आपकी गुजरती है। यानी कि मध्य प्रदेश के चौदह जिलों से होकर यह गुजरती है। और यह जो कर्क रेखा है बघेलखंड और रीवा पन्ना के पठार से भी गुजरती है, किंतु उनके कुछ ही भाग इसके अंतर्गत आते हैं। यानी कि जो मालवा का पठार है उसको दो बराबर भागों में कर्क रेखा के द्वारा विभाजित किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का एकमात्र हिल स्टेशन पंचमढ़ी कहाँ पर स्थित है? चार ऑप्शन है, राजपीपला की पहाड़ी, महादेव पहाड़ी, मैकाल श्रेणी या गाविलगढ़ पहाड़ी। तो इसका आपका जो ऑप्शन बी है यानी कि महादेव पहाड़ी जो है राइट आंसर बनता है। मध्य प्रदेश का एकमात्र हिल स्टेशन पंचमढ़ी जो है आपका महादेव पहाड़ियों में स्थित है। चलिए देखते हैं यहाँ पर इससे जुड़ी कुछ और जानकारी देख लीजिए। मध्य प्रदेश का एकमात्र पर्वतीय स्थल पर्वतीय स्थल पंचमढ़ी होशंगाबाद जिले में आपका स्थित है। पंचमढ़ी को सतपुड़ा श्रेणी की महादेव पहाड़ियों के बीच स्थित होने और अपने सुंदर स्थल के कारण सतपुड़ा की राजधानी भी जो है आपका पंचमढ़ी को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि चंबल घाटी मध्य प्रदेश के किस भौतिक विभाग में स्थित है? चार ऑप्शन है, बघेलखंड का पठार, बुंदेलखंड का पठार, मध्य भारत का पठार या विंध्यन कंगारी प्रदेश। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है मध्य भारत के पठार में चंबल घाटी जो है आपकी स्थित है। चंबल घाटी मध्य प्रदेश के मध्य भारत पठार में स्थित है। यह पठार दक्षिण में मालवा के पठार, पश्चिम में राजस्थान की उच्च भूमि, उत्तर में यमुना के मैदान तथा पूर्व में बुंदेलखंड की पठारी भूमि से घिरा हुआ है। यह क्षेत्र चंबल उप आर्द्र प्रदेश के नाम से भी आपका जाना जाता है। इसका विस्तार भिंड, मुरैना, शिवपुरी, ग्वालियर यानी कि मध्य प्रदेश के उत्तरी जिलों में इसका विस्तार आपको देखने को मिलता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि यह स्थान पहले ग्वालियर के सिंधिया परिवार की ग्रीष्मकालीन राजधानी के रूप में जो है जाना जाता था। चार ऑप्शन है, रानीखेत, शिवपुरी, जबलपुर या चित्रकूट। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वह बनता है ऑप्शन बी, जो जो शिवपुरी है यह पहले जो है आपका सिंधिया परिवार की ग्रीष्मकालीन राजधानी के नाम से जाना जाता था। देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ और जानकारी। शिवपुरी मध्य प्रदेश के ग्वालियर क्षेत्र से 113 किलोमीटर की दूरी पर स्थित नगर है। इस नगर की प्राकृतिक सुंदरता और सांस्कृतिक विरासत की झलक देखने के लिए यहाँ पर्यटक बड़ी संख्या में भी आते हैं। शिवपुरी में गर्मियों के दिनों में जो है रहने के लिए आया करते थे और ग्वालियर के सिंधिया वंश की जो है शिवपुरी आपकी ग्रीष्मकालीन राजधानी जो है रहा था। तो यह था हमारा आज का पार्ट टू। आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और डेली इस प्रकार की क्लास लेने के लिए यह जो चैनल है इसको सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। Thank you very much.